नमस्कार दोस्तों, आज मैं YouTube पर एक नया चैनल बनाया हूँ, क्रिएट किया हूँ, जिसमें आप सभी को अच्छा लगे मेरा चैनल तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर करें। मैं आज बताने जा रहा हूँ ज़िंदगी में मैं राजनीतिक का शुरुआत कैसे किया, मुझे राजनीतिक में कैसे आना पड़ा। वैसा कुछ नहीं खास है, लेकिन मैं कई वर्षों से मेरा दादा परदादा जिस स्थान पे आज मैं बैठा हूँ, मेरा ये गांव है गिरिडीह जिला सुग्गासार से नाम से जाना जाता है। और यह तालाब है जो कई वर्षों से पुराना तालाब है, करीब पंद्रह एकड़ के क्षेत्रफल में ये तालाब फैला हुआ है। आप देख सकते हैं पूरा कितना क्षेत्रफल। और आज तक इस तालाब का एक खासियत रहा है कि कभी भी इसका पानी सूखा नहीं है। और ये कोई तालाब कोई डोजर, जेसीबी और कोई मशीन से बनाया नहीं गया है। पहले ज़माना में, आज तो हम लोग धीरे धीरे कोई काम करना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन हमारे दादा परदादा ये और ये खतियानी ज़मीन है और दादा परदादा लोग पूरे अपने बल शक्ति से पूर्वक इस तालाब को बनाया है। आज भी उन लोग को याद किया जाता है और गिरिडीह में ये गिने चुने में जिला में नाम आता है। तो मैं ज़िंदगी का शुरुआत राजनीतिक में मैं बता रहा था इसलिए क्या, क्योंकि इस जगह पे हमारे गांव में करीब हजारों के हजार आबादी है और छठ घाट, यहाँ पे छठ पूजा करने के लिए आते थे हमारी माताएं बहना लोग, तो छठ घाट अर्घ देने में काफ़ी दिक्कत होता था। तो मैं बराबर सोचता था कि इतना इतना नेता है, इनको वोट दीजिए, उनको वोट दीजिए, सब कोई बोलता है कि हम समाज सेवा करते हैं, तो क्या इसमें छठ घाट निर्माण नहीं हो सकता है? आखिर क्या है, सबको अपना अपना फायदा देखता था। तो मुझे लगा कि मैं भले राजनीति करूं या ना करूं, लेकिन मैं इस छठ घाट को बना के दूंगा, जो कई वर्षों से 50 साल से इस जगह पे छठ घाट निर्माण नहीं होता था। बहुत ये तालाब का भी गहराई काफ़ी है, जिसमें काफ़ी माताएं लोग, बच्चे लोग डूब जाते थे, गिर जाते थे। लेकिन खुशी का बात यह है कि गांव में सब बच्चे और सभी माताएं लोग तैरने जानता था, इसीलिए किसी भी प्रकार का कोई घटना आज तक नहीं हुआ है। ये मैं छठ मैया और सूर्य भगवान से प्रार्थना करता हूँ जो किसी भी प्रकार का यहाँ पे कोई घटना नहीं होने दिया। तो मैं फिर से बात कर रहा था राजनीतिक में शुरुआत, तो मैंने चक्कर लगाना स्टार्ट किया। मेरा पढ़ाई ही खत्म हुआ था, मैं कॉलेज से ही थोड़ा इंटरेस्ट था कि राजनीतिक नेटवर्क करने का काम करता था। तो मैं फिर लोगों से मिलना स्टार्ट किया, तो हमारे विधायक जी से मिले, फिर डीसी से मिले, तो पता चला कि नहीं, जो स्थानीय विधायक है उनसे यदि वो चाहेंगे तो हो सकता है। तो मैं स्थानीय विधायक से मिला, फिर उनसे काफ़ी लंबा बातचीत हुआ, तो उनको भी मेरा अच्छा लगा। तो फिर मैं राजनीतिक से जुड़ा और मेरा जीवन का सबसे सुखदमय स्थान आज इस धरती का है, इस यहाँ पे जो मैं बना के रखा हूँ। आप देख सकते हैं, एक सौ नहीं, मैं दो बार यहाँ पे बनाने का मैंने प्रयास किया और बना के भी सफल है। और मेरा जिंदगी का यहीं से राजनीति का शुरुआत हुआ, आप देख सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि जब यहाँ पे करीब करीब 100-200 माताएं लोग यहाँ पे पहुंचते हैं। फर्स्ट बार जब पहुंचा तब उन्होंने हमको खुल के दिल से आशीर्वाद दिया कि मनोहर यादव जो है, मनोहर यादव जो जो आज तक कोई काम नहीं करके दिखाया था, 50 साल 100 साल से यहाँ छठ घाट नहीं बना था, मनोहर यादव ने ये बनाया। तो माताएं लोग का आशीर्वाद है। और आज मैं विश्व की सबसे बड़ी पार्टी भाजपा, भारतीय जनता पार्टी, जो सबसे बड़ा नेता माननीय नरेंद्र मोदी जी हैं, जो भारत के प्रधानमंत्री हैं, आज मैं मंडल अध्यक्ष हूँ, गिरिडीह अपने प्रखंड का मंडल अध्यक्ष हूँ। और ये छठ मैया की कृपा है, सूर्य भगवान का कृपा है कि मैं आपको बताना चाहता हूँ और मैं दिखाना भी चाहता हूँ। देखिए, और मैं शुरुआत में ही सोचा कि मैं जब भी कुछ सामाजिक कार्य करूंगा तो मैं धार्मिक स्थान से करूंगा। आज देख सकते हैं मेरा बुलेट में भी लगा हुआ है अध्यक्ष भाजपा गिरिडीह प्रखंड मुफस्सिल। तो इस तरह से अभी मैं मंडल अध्यक्ष तक पहुंचा हूं और मेरा हर समय प्रयास रहता है कि मैं समाज के लिए कुछ काम करूं और समाज के लिए काम किया और मैं छठ घाट बना के यहाँ पे निर्माण किया। आप देख सकते हैं। और सबसे बड़ी खुशी की बात है, फिर मैं यहाँ पे जिला का केंद्रीय विद्यालय, आप देख सकते हैं दूर से ही दिख रहा है कितना अच्छा भवन बन रहा है और लगभग एक महीना में ये तैयार हो गया है। एक महीना में यहाँ पे क्लास चलेगा। और जिला का एक लोता विद्यालय होता है, केंद्रीय विद्यालय, जो इसी तालाब के ऊपर में है। तो यहाँ का दृश्य एक बार देखिए, चारों तरफ हरा भरा, चारों तरफ खेत है। ये मेरा भी अगल बगल में काफी खेत है। ये तालाब हम ही लोग का है, बस 10-15 लोग का इसमें तालाब है और काफी बड़े बड़े मछलियां पे होता है। कभी बीच में आप लोग को जब मछली भी मराएगा तो भी उसको मैं वीडियो आप लोग को बना के दिखाऊंगा कि 10, 15, 20 केजी का एक मछली इस पे निकलता है, कतला रहू। और ये मेरा जस्ट तालाब के नीचे है, हमारे पूर्वजों का खतियानी जमीन है। अब देख सकते हैं कितना नज़ारा सुंदर है। बगल में नदी है जो उसरी नदी गिरिडीह जिला में जाके अटैच मैंने मिल जाता है। और इधर छोटा छोटा दो तीन मछली पालन के लिए तालाब भी बनाया गया है। तो चारों तरफ यदि देखा जाए तालाब और केंद्रीय विद्यालय का ये दृश्य अद्भुत सुंदर है। आप लोग भी आए और इस दृश्य का लुत्फ उठाएं। तो आप लोग को यदि मेरा काम और मेरा राजनीतिक का शुरुआत आप लोग को अच्छा लगा और देखिएगा वीडियो आगे मैं क्या किया नहीं किया, तो आप लोग एक बार मेरा चैनल को लाइक सब्सक्राइबर जरूर करें, शेयर जरूर करें, क्योंकि आपके एक लाइक सब्सक्राइबर और पसंद और शेयर से हो सकता है मुझे और रुचि बढ़े राजनीतिक क्षेत्र में काम करने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।